जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कैरियर पॉइंट पर आपका सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं जीके के टॉप 50 क्वेश्चन जो आपके आने वाले SSC GD constable exam के लिए, जो आपके एग्जाम 16 नवंबर से 15 दिसंबर तक चलने वाला है, उस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं वो इस वीडियो के अंदर हम लेकर आए हैं। तो आप लोग इस वीडियो को बगैर स्किप किए हुए लास्ट तक लगेगा ताकि आपका जो एग्जाम है वो आपका अच्छे अंक के साथ आप क्रैक कर पाएँ और अपने एग्जाम को क्रैक करके आप अपनी जॉब को पास करें। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक लगेगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जो कांस्टेबल एग्जाम की तैयारी करें उन सभी के साथ शेयर कर देना। और दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का हो सके तो आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें ताकि आपका जो भी डाउट है वो भी साथ साथ क्लियर होते चले। तो चलिएगा दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप अभी तक चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिएगा दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, अकबर का जन्म कब हुआ था? बताएंगे आप लोग अकबर का जन्म कब हुआ था? तो कब हुआ था दोस्तों? चलिए देखिए सही आंसर होगा अकबर का जन्म हुआ था 15 अक्टूबर 1542 को। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। दोस्तों एक क्वेश्चन यहीं से और बनता है अकबर से कि सबसे लंबा मुगल शासकों में सबसे लंबा शासनकाल किनका रहा? तो दोस्तों मुगल शासकों में सबसे लंबा शासनकाल अकबर का ही रहता। एक क्वेश्चन और बनता है यहीं से कि मुगल शासकों में अनपढ़ शासक कौन था? मुगल शासकों में अनपढ़ शासक कौन था? तो दोस्तों अकबर था, याद रखेंगे अनपढ़ शासक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दोस्तों जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक और शेयर कर देंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। ऑप्शन सी आपका बदरुद्दीन तैयब जी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोह स्तंभ को किसके द्वारा बनवाया गया था? लोह स्तंभ को किसके द्वारा बनवाया गया था? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा। याद रखना दोस्तों लोह स्तंभ को चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट देखिएगा, संविधान के भाग 9 में किसका वर्णन है? संविधान के भाग 9 में किसका वर्णन है? किसका है दोस्तों? पंचायत का। ऑप्शन ए आपका पंचायत यहाँ पर राइट आंसर हुआ। दोस्तों बताइएगा सबसे पहले पंचायत अधिनियम कहाँ पर लागू किया गया? तो दोस्तों सबसे पहले पंचायत राज अधिनियम सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिले में लागू किया गया, ये आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? तो दोस्तों कब की गई थी? राइट आंसर यहाँ पर 1948 में। ऑप्शन डी 1948 आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक विषैली मछली कौन सी है? इनमें से सबसे अधिक विषैली मछली कौन सी है? कौन सी दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी स्टोन फिश सबसे अधिक विषैली मछली होती है। नेक्स्ट देखिएगा, नेपोलियन के पिता का नाम क्या था? नेपोलियन के पिता का नाम क्या था? क्या नाम था? Carlo Bonaparte. Option D Carlo Bonaparte आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, उस पहले गवर्नर जनरल का नाम बताइए जिन पर महाभियोग चलाया गया था। उस पहले गवर्नर जनरल का नाम बताइएगा जिन पर महाभियोग चलाएगा। तो दोस्तों कौन था? वारेन हेस्टिंग्स। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, बताएंगे आप लोग मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस किस अनुच्छेद में है? मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? किसमें दोस्तों? अनुच्छेद इक्यावन के में। ऑप्शन सी अनुच्छेद इक्यावन के आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, झूम खेती के लिए प्रचलित राज्य कौन सा है? झूम खेती के लिए प्रचलित राज्य कौन सा है? कौन सा दोस्तों? नागालैंड। ऑप्शन डी नागालैंड राज्य झूम खेती के लिए प्रचलित राज्य याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? बताएंगे आप लोग कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? क्या है दोस्तों? Ice hockey. Option B ice hockey Canada देश का राष्ट्रीय खेल याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, धोलावीरा भारत के किस राज्य में है? धोलावीरा भारत के किस राज्य में है? किसमें दोस्तों? गुजरात राज्य में है। ऑप्शन ए गुजरात राज्य राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन है? अशोक चक्र पाने वाली पहली महिला कौन है? कौन है दोस्तों? नीरजा भनोत। ऑप्शन बी नीरजा भनोत आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? कौन था दोस्तों? फिरोज शाह तुगलक था। ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? बताएंगे आप लोग झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? J B Kripalani. Option B आपका राइट आंसर होगा। झंडा समिति के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? बताएंगे आप लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? Vyomesh Chandra Banerjee. Option A Vyomesh Chandra Banerjee आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, आधुनिक राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे कहा जाता है? आधुनिक राष्ट्रवाद का पैगंबर किसको कहा जाता है? किसको कहा जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आधुनिक राष्ट्रवाद का पैगंबर अरविंद घोष को कहा जाता है, याद रखेंगे। ऑप्शन बी अरविंद घोष आपका राइट आंसर हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट है, बीरबल का वास्तविक नाम क्या था?
बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? क्या था दोस्तों? महेश दास। ऑप्शन सी महेश दास आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिएगा, संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है दोस्तों? तो कहाँ से ली गई है? चलिए देखिएगा, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम नेत्रहीन महिला कौन थी? एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली नेत्रहीन महिला कौन थी? कौन थी दोस्तों? एरिक बिनमेमर पहली नेत्रहीन महिला थी एवरेस्ट पर चढ़ने वाली। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? दोस्तों अपना एक लाइक इस वीडियो को दीजिएगा, एक शेयर दीजिएगा, ताकि ये नए बच्चों तक जुड़े इस वीडियो और वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को यहाँ पर जुड़कर बढ़ा सके। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। तो देखिए, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? तो दोस्तों कब हुई थी? 1872 में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पारित हुआ था? प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पारित हुआ था? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी लॉर्ड रिपन के काल में। प्रथम फैक्ट्री अधिनियम लॉर्ड रिपन के शासनकाल में पारित हुआ था। नेक्स्ट देखिएगा, राज्यसभा की पहली बैठक कब हुई थी? राज्यसभा की पहली बैठक कब हुई थी दोस्तों? कब हुई थी? तो 13 मई उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा की पहली बैठक हुई थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, पर्वत चोटी के टू की ऊंचाई कितनी है? पर्वत चोटी के टू की ऊंचाई कितनी है? कितनी है दोस्तों? 8611 मीटर है पर्वत चोटी के टू की ऊंचाई। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट है, वसा को पचाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? वसा को पचाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? कौन सा होता है? लाइपेज एंजाइम होता है वसा को पचाने वाला। ऑप्शन डी आपका लाइपेज एंजाइम राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक ज्वार के बीच कितने समय का अंतर होता है? प्रत्येक ज्वार के बीच में कितने समय का अंतर होता है? कितने समय का होता है? 12 घंटे 26 मिनट का। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, अशोक के लेखों को सबसे पहले कब पढ़ा गया? अशोक के लेखों को सबसे पहले कब और किसके द्वारा पढ़ा गया? तो दोस्तों किसके द्वारा? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा अठारह में। याद रखना, अशोक के लेखों को सबसे पहले अठारह में जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, हेमावती किस नदी की सहायक नदी है? हेमावती किस नदी की सहायक नदी है? तो दोस्तों किसकी है? कावेरी नदी की सहायक नदी हेमावती। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर कावेरी। नेक्स्ट देखिएगा, चंद्रप्रभा राष्ट्रीय वन्य प्राणी अभ्यारण्य किस राज्य में है? चंद्रप्रभा राष्ट्रीय वन्य प्राणी अभ्यारण्य किस राज्य में दोस्तों? किसमें है? ये उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन बी आपका उत्तर प्रदेश राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? ज्यामिति का जनक किसको कहा जाता है? किसको कहा जाता है? यूक्लिड को। ऑप्शन ए यूक्लिड आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा,
भूकंप की लहरें जहां सबसे पहले पहुंचती है उसे क्या कहते हैं? भूकंप की लहरें जहां सबसे पहले पहुंचते हैं उसको क्या कहते हैं? देखिए अधिकेंद्र कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, अधिकेंद्र यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए, चूखा किन देशों को सम्मिलित परियोजना है? चूखा किन देशों की सम्मिलित परियोजना देखिए किन की है? भारत और भूटान की। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, भारत भूटान यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? कमेंट करिए फटाफट। देखिए आपका सही हो जाएगा 2003 राइट आंसर ऑप्शन डी। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना 2003 में की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वहां पे पूछा गया था फ्रेंड्स आपसे जनजाति, और यहाँ पे आपसे पूछा गया है अनुसूचित जाति। ठीक है, कंफ्यूज नहीं हो, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें और फिर आंसर दें कमेंट बॉक्स में। तो देखिए आपका सही कौन सा जाएगा? 1990। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति का आयोग की स्थापना जो है 1990 में की गई थी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बांग्लादेश भारत के कितने राज्यों से अपनी सीमा लगता है? कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? भारत के कितने राज्यों से बांग्लादेश की सीमा लगती है? देखिए आपका सही होगा पांच राज्यों से। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, पांच राज्यों से बांग्लादेश की सीमा लगती है। अगला क्वेश्चन देखिए, संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? कमेंट करिए फटाफट। संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देखिए आपका सही कौन सा हो जाएगा? 1950 में। ऑप्शन ए 1950 आपका सही हो जाएगा, right answer option A. Next देखिए, धुआंधार प्रपात कहाँ अवस्थित है? कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए आपका सही हो जाएगा जबलपुर। ऑप्शन बी जबलपुर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए देखिए, किस अनुच्छेद के तहत संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान की गई? कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? किस अनुच्छेद के तहत संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति को प्रदान किया गया? देखिए राइट आंसर क्या होगा? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, आर्टिकल 368 आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? निर्वाचन आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? कमेंट करिए राइट आंसर फटाफट। निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई थी? जी बिल्कुल देखिए फ्रेंड्स, कब की गई थी? 1950 में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी 1950 में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम की खोज किस वर्ष हुई थी? कमेंट करिए राइट आंसर क्या होगा? भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम की खोज किस वर्ष हुई थी? जी बिल्कुल देखिए फ्रेंड्स, कब हुई थी? 1860 में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 1860 यहाँ पे right answer option C. Next देखिए, कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है? दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है? कमेंट करिए फटाफट, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कौन सा है? वेनेजुएला। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन ए। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश है वेनेजुएला। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया, कमेंट करिए। सांख्य दर्शन का संस्थापक किसे माना जाता है? सांख्य दर्शन का संस्थापक किसे माना जाता है? कमेंट करिए। तो जी बिल्कुल देखिए फ्रेंड्स, कपिल मुनि को माना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, सांख्य दर्शन का संस्थापक कपिल मुनि को माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? कमेंट करिए। सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? जी बिल्कुल देखिए कौन सा है? लक्षद्वीप। ऑप्शन बी लक्षद्वीप आपका सही हो जाएगा, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। नेक्स्ट देखिए, उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? कमेंट करिए फटाफट, उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था सभी बताएंगे। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। देखिए फ्रेंड्स, आपका सही होगा अवंतिका। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, उज्जैन का प्राचीन नाम था अवंतिका। अगला क्वेश्चन देखिए, सार्क का आठवां सदस्य राष्ट्र कौन सा है? कमेंट करिए फटाफट। सार्क देशों में आठवां सदस्य राष्ट्र कौन सा है? जी बिल्कुल देखिए अफगानिस्तान। ऑप्शन डी अफगानिस्तान आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? कमेंट करिए फटाफट, राइट आंसर क्या होगा? वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? जी बिल्कुल देखिए कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकंड आपका सही हो जाएगा। Option A right answer 332 metre per second. अगला क्वेश्चन देखिए, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? कमेंट करिए फटाफट। देखिए आपका सही होगा कोटोपैक्सी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। संसार का सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है कोटोपैक्सी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? देखिए कहाँ पर? जी बिल्कुल फ्रेंड्स, चलिए देखिए पंतनगर में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, पंतनगर यहाँ पे right answer option B. Next देखिए, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? कमेंट करिए राइट आंसर क्या होगा। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? देखिए कहाँ पर है, देहरादून में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, देहरादून यहाँ पे right answer option D. Next देखिए,
एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में स्थित है? एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में? तो किसमें है? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी दक्षिण अमेरिका में। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे और जो भी चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको डेली सुबह साढ़े आठ बजे प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।